नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल एवीडी पाठ सालावे दोस्तों आरारबी एंटीपीसी का अप्लिकेशन अस्टेटस का नोटिफिकेशन आ चुगा है जिसमें आपको 21 सितंबर से 30 सितंबर तक नोटिफिकेशन चेक करना है तो दोस्तों नोटिफिकेशन के दौरान यदि आपका फार्म रिजेक्ट हो जाता है तो उसके बार क्या आपको मौकार दिया जाएक आपको तो अससे आपको मौकार मिलने का चांसें तो आज इस वीडियो में देखेंगे इसिके बारे मैं एननालिशिश करेंगे कि आती रती है तो चलिए दोस्तों हम लोग देखते हैं और शुरूर करते हैं तो सबसे पहला दोस्तों कि यदि आपका जो है अप्लिकेशन रिजेक्ट हो जाता है आराल की एंटी पीशी में जिसके तरह आप जानेंगे नोटिफिकेशन के स्टेटस जो दिया गया है 21 सितंबर से तिस ही तंबर के भी चेक करना है उसमें आपको पता चलेगा कि आपका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है या श्लेक्ट होता है तो आपको एक SMS के दौरा आपके Gmail एकाउंट जो आपने फॉर्म भरने के दौरान दिये हैं और आपके mobile नमर जो आपने फॉर्म भरने के दौरान है तो दोस्तों यदि आपका फॉर्म रिजेक्ट हुआ होगा तो आपको क्या करना होगा अगए तो दोस्तों पिछला वार गूप डी का जो नोटिफिकेशन आया था फॉर्म रोटिफिकेशन और स्टेटस चेक करने का तो उसके बाद जो है बहुत सारे लगभाद चार ल को चेख करेगा करें तो अपका क्छए है या गलत वसके बाद आपको फॉर्म फैर सब्मिट करने का मौका दिया जा गए तो दोस्तों तो ऐसा करने के लिए आपको 17 अगस्त से लगभाग टाइम दिया गया और 17 अगस्त से 30 अगस्त के आसपास जो है कोईरी डालना था 17 अगस्त से 30 अगस्त के बाद आप देख सकते हैं स्क्रीन पर है यह नोटिफिकेश्न जारी गया गया था ग्रूप डी को जो है फिर मौका दिया गया था कि यदि उनका निमलीखित चीजों में गरबड़ी के कारण फॉर्म रिजिक्ट हुआ है तो उसको जो है सुधार कर सकते हैं उसमें क्या क्या चीज था तो जैसे कि आपका डेट ऑफ बर्थ आपका फॉर्म घरने के दौरान ज सुधार सकते हैं और यदि आपका सीगनेचर के कारण रिजेक्ट हुआ है तो वो आप आप सुधार सकते हैं तो यह चार-पांच चीजे जो थी इस कारण अगर आपका फॉर्म रिजेक्ट होता है इसको सुधारने का मौका दिया गया तो अगर एंटी-पी-से में इस सभी यदि reject हो जाता है तो आपको form भरने का form को submit करने का फिर से correct करके फिर मौका दिया जाएगा या नहीं लेकिन दोस्तों जैसे की group D में जो है आपको form correction का मौका दिया गया था तो आसा कर सकते हैं या फिर आप 90% सियोर रह सकते हैं यदि आप जो है इन कारनों से जैसे की आपका signature, photo, date of birth या फिर date of ID issue या फिर educational qualification इन सभी कारनों से यदि आपका form reject होता है तो आप जो है इसको सुधार करके फिर से submit कर सकते हैं क्योंकि ऐसा group D में पीछे मौका दिया जा चुका है और यदि आपको ऐसा नहीं दिया जाता है तो आप जो है इसकी प्रतिक आवाज उठा सकते हैं और आप फिर से ND TV या फिर किसी का सहारा ले सकते हैं पिर अपना शोर्सर मेडिया का सहारा लेके सरकार को यह बात बता सकते हैं रेल्वेबोर्ड को कि ताकि वह फिर से इसका submit करें आगर ज्यादा student का form reject हो जाता है तो सभी मिलके एक बात फिर से अपील कर लिएगा तो जरूर आपको जो है तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद